जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं ARUNEKHA Study में। और आज एक इम्पॉर्टेंट बात करने वाले हैं कि आप सब लोग परेशान हैं कि पीजीटी का एडमिट कार्ड क्यों नहीं आया, एनवीएस के पीजीटी का एडमिट कार्ड अभी तक क्यों नहीं आया, क्या दिक्कत हो रही है। प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल की एडमिट कार्ड आ गई, उनका एग्ज़ाम भी आज और कल में होने वाला है, ठीक। तो ऐसी क्या हो रहा है, कब आएगा, तो ये हर एक चीज़ आपको मैं आज बताने वाला हूँ। तो जैसा कि एक नोटिस आया था सात तारीख को, सात दिसंबर को एक नोटिस आया था, आप लोग साइड में देख सकते हैं, उसको मैं छोटा सा करके दिखा रहा हूँ साइड में। तो उस नोटिस में ऐसा लिखा था कि आपका जो पीजीटी वाले जो लोग हैं वो लोग चाहे तो आप अपना एग्ज़ाम सेंटर जो है आ, वो पता कर सकते हैं कि किस सिटी में है, ये सब देख सकते हैं। उसके लिए जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया हूँ, वहाँ पे आप लोग जाके वो चेक कर सकते हैं। लेकिन जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपको 12 तारीख या उसके बाद ही अवेलेबल होगा इंटरनेट पे, और उसका जो वेबसाइट है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ और आप लोग उसे भी आप चेक कर सकते हैं। तो वो अभी आपका डाउनलोड होगा नहीं फिलहाल, आपको अभी आपका जो Exam City है वो मालूम हो जाएगा, टेस्ट सेंटर के बारे में जो भी मालूम हो पाए वो मालूम हो जाएगा आपका, लेकिन अभी आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होगा। तो ये एक चीज़ आपके लिए अभी ये है कि बहुत, जैसे टीजीटी में क्या हुआ था कि बहुत सारे लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा था, बहुत प्रॉब्लम हो रही थी लोगों को। कुछ लोगों को लग रहा था कि उनका फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है ढंग से या एक्सेप्ट नहीं हुआ है फॉर्म, ऐसा वैसा बहुत कुछ हो रहा था दिक्कत। तो मैं बता रहा हूँ, मेरे पास करीब करीब चौवन या पचपन मेल आए थे टीजीटी एडमिट कार्ड के लिए लेकर। चौवन और पचपन मेल में से I think मैं फिफ्टी प्लस मेल का जो लोग मेल किए थे उनको मैं आ, एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दे दिया था। हाँ, ऐसा हुआ था दो तीन मुझसे भी डाउनलोड नहीं हो पाया था, तो उनके लिए मैंने email वगैरह कराया था, लेकिन उसका रिस्पॉन्स आया नहीं था, उतनी जल्दी कुछ रिस्पॉन्स मिल नहीं पाया था और पेपर उनका मिस हो गया, क्योंकि बहुत ही कम टाइम बचा हुआ था और मेरे पास मेल भी बहुत लेट आया था। तो जब मेरे पास भी टाइम नहीं था उस समय, तो एक मेल अब कल पेपर है आपका और आज रात में आपका मेल आया और मैं आपके थ्रू मेल करवाऊँ एनवीएस को या सीबीएसई को, तो फिर वो कोई रिस्पॉन्स हो नहीं पाएगा इतना जल्दी, उसमें भी टाइम चाहिए, तो ये नहीं हो पाया था। तो ये दिक्कत हो गई थी कुछ लोगों का पेपर, लेकिन बहुत लोगों का मैंने एडमिट कार्ड निकाल दिया था, जो पहले मुझसे कांटेक्ट कर लिए थे उनको एडमिट कार्ड उनका मिल गया था।
तो इसी के साथ अगर आपको अभी टेस्ट सिटी चेक करने में कोई भी असुविधा हो रही हो, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्लियर नहीं हो पा रहा हो, तो आप लोग एक बार मुझे मेल कर लेंगे, जो भी डिटेल्स आप शेयर कर पाए वो मुझे शेयर कर देंगे। बाकी मैं आपका वहाँ पे देख लूँगा कि क्या आप आपने फॉर्म सही क्लियर किया है या नहीं फिल किया है, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, और आपका क्या दिक्कत हो रही है, क्या मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर में क्या हो रहा है, मैं वो चेक कर लूँगा। अभी मुझे भी टाइम रहता है, मेरे पास भी टाइम रहता है, तो मैं थोड़ा ढंग से उसको देखता हूँ। और आपको भी पता है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो पंद्रह और सोलह को है और एनवीएस तीन दिन पहले एडमिट कार्ड रिलीज़ करता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा इस बात का और अभी से चेक कर लीजिए। अगर किसी को कोई दिक्कत हो रही है तो वो मुझसे email पे या टेलीग्राम आईडी जो है, मैं डिस्क्रिप्शन में email और टेलीग्राम आईडी दोनों दे दे देता हूँ, आप लोग वहाँ पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप लोग कांटेक्ट कर लीजिए। हाँ, जो भी मेरे तरफ से जो भी होगा वो मैं पूरा सपोर्ट करूँगा। टीजीटी वाले एग्जाम में मैंने पूरा सपोर्ट किया था एडमिट कार्ड को लेकर, एडमिट कार्ड इशू से रिलेटेड आपको कोई मदद करने वाला नहीं था उस टाइम पे। मैं पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दिया था, हर एक चीज़ मैंने पता किया था, हर एक चीज़ जो मुझसे हो पा रहा था वो, और लोगों को पसंद भी आया था मेरा काम। आ, मेरे टीजीटी वाले वीडियोस पे देख सकते हैं आप लोग कितने कितने व्यूज़ भी गए हुए हैं, तो लोग मुझसे कांटेक्ट किए थे। आप लोग मतलब उस समय उस वीडियो पे बहुत अपना मतलब सपोर्ट दिए थे और जिसको सपोर्ट चाहिए था उसे मैंने पूरा सपोर्ट किया था। कभी भी आपको कोई भी सपोर्ट की ज़रूरत होगी मैं ज़रूर आपको सपोर्ट करने के लिए कोशिश करूंगा, जो भी मुझसे हो पाएगा वो मैं आपके लिए ज़रूर करूंगा। तो चलिए, जो लोग चैनल पे नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे, शेयर करिएगा ताकि हमें व्यूज़ ज़्यादा मिलेंगे, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती है, एक रिवॉर्ड मिलता है कि हाँ मेरे वीडियोस बनाए हुए काफ़ी चल रहे हैं, लोगों के पास पहुंच रहे हैं, लोगों को पसंद आ रहा है, तो मुझे अच्छा मोटिवेशन मिलता है और एक तरह से ये रिवार्ड पॉइंट्स होते हैं। ठीक, मैं भी, मेरी भी थोड़ी तबीयत ख़राब है, आवाज़ बैठा हुआ है, तो फिर भी मैं आपके लिए मैं कर रहा हूँ। दो तीन दिन से मैं काफ़ी परेशान भी था, लेकिन जो भी है मैं जैसे जैसे आपको जो अपडेट देना चाहिए मैं वो अपडेट आपको मैं करता रहता हूँ। साथ में क्लासेस भी यहाँ पे चलती है। अब दिक्कत यह है कि मैं अकेला हूँ और थोड़ा तबीयत का इशू है तो मैं क्लास नहीं करा पा रहा हूँ इधर, लेकिन वो भी बहुत जल्दी फिर से स्टार्ट हो जाएगा, री स्टार्ट हो जाएगा और एकदम शानदार तरीके से चलेगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you.